नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके ही अपने YouTube channel fantasy cricket clash में। आज हम बात करेंगे जो मुकाबला होने वाला है दोस्तों पुनेरी पलटन और पटना पायरेट्स के बीच में, इसके बारे में डिटेल से इस मुकाबले के बारे में चर्चा करेंगे इस वीडियो में। लेकिन दोस्तों यदि आप अभी तक चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। साथ में ही दोस्तों यदि वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। आपका एक एक लाइक मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों, जिन भाइयों ने भी हमारे ने हमारा Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया वो ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि फ्री गिव अवे आपके लिए वहीं पर मिलने वाला है। साथ में स्टार्टिंग सेवन, जी हाँ दोस्तों, जो स्टार्टिंग सेवन होने वाली है जो कि मैच से पंद्रह या बीस मिनट पहले आपके लिए मिलेगी। और कंफर्म टीम, जी हाँ दोस्तों, कंफर्म टीम विद कैप्टन और वाइस कैप्टन वो भी यहीं पर मिलने वाली है। और दोस्तों आपके लिए स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग का बेस्ट कॉम्बिनेशन भी यहीं पर मिलने वाला है। तो आप एक बार जरूर ट्राई कर सकते हो दोस्तों Telegram ज्वाइन कर कर, क्योंकि आफ्टर टॉस जो कंफर्म टीम होती है ना वो आपके लिए वहीं पर मिलती है। तो आप Telegram ज्वाइन कर लीजिएगा, उसमें आप देर मत करिएगा। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों अब हम यहाँ पर माई फैबिलियन के बारे में। दोस्तों ये बहुत शानदार एप्लीकेशन है, आप एक बार इसे ट्राई कर कर देख सकते हो। लिंक आपको इसकी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डाउनलोड कर कर आपके लिए RAJ123 कोड डालना है। जैसे ही आप एक कोड डालोगे सौ रुपये हमारी तरफ से आपके लिए कैश बोनस मिल जाएगा। बहुत शानदार एप्लीकेशन है, आप एक बार जरूर से ट्राई कर कर देख सकते हो। एंट्री फीस दोस्तों इसमें तोड़ी ही नहीं है इसका, इससे कम एंट्री फीस आपके लिए कहीं देखने को नहीं मिलेगी। साथ में दोस्तों खेल आपका होगा, जीएसटी हमारी होगी, मतलब आपकी तरफ से जीएसटी हम देने वाले हैं, तो आप टेंशन मत लीजिएगा और बिंदास इस पर खेलिएगा। ट्रस्ट के बारे में तो आप भूल ही जाइएगा, बहुत शानदार एप्लीकेशन है। और आपने देखा हो रिसेंटली भी कोलकाता नाइट राइडर्स आ, इसकी ट्रस्टी थी और नवीन कुमार भी दोस्तों इसके स्पॉन्सर रहे हैं। तो चलिए बात करते हैं, इसको डाउनलोड कर कर RAJ123 कोड जरूर डाल दीजिएगा आप। अब हम बात करेंगे दोस्तों दोनों ही टीमों के बारे में। सबसे पहले आप देखोगे पुनेरी पलटन को, पुनेरी पलटन को देखोगे उससे पहले पटना पायरेट्स का अटैक देखिएगा। यहाँ पर आपके लिए सुधाकर एम लगभग थर्टी परसेंट रेडिंग करते हुए नजर आ जाएंगे इस साइड से, और इस साइड से लगभग सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी से सेवेंटी फाइव परसेंट रेट इस साइड से हो सकती है। इसमें SachinTanwar है, मंजीत दहिया है और दोस्तों आ, संदीप कुमार है। ये तीन रेडर इस साइड से और एक रेडर इस साइड से, तो लगभग चार रेडर रेड डालने वाले हैं सामने वाली टीम की आ, टीम का। अब दोस्तों इनके डिफेंस के बारे में चर्चा कर लेते हैं पुनेरी पलटन के डिफेंस की। पुनेरी पलटन याद रखिएगा बहुत स्ट्रांग टीम है और <clears throat> टूर्नामेंट में ऑलमोस्ट टॉप टॉप पर है। तो आपके लिए पुनेरी पलटन के सामने किसी भी टीम का जो अटैक होगा ना, रेडर होंगे ना, उनको थोड़ा संभल कर ही खेलना पड़ेगा। तो चलिए अब हम बात करेंगे दोस्तों आ, सबसे पहले आपके लिए चैन के बारे में। तो यहां से मान लीजिएगा आप ये तीनों रेड डालते हैं, SachinTanwar, मंजीत दहिया और दोस्तों संदीप, इन तीनों ने रेड डाली, तो इनके सामने डिफेंस कौन रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, डिफेंस कैसा रहने वाला है इनके सामने वो आप एक बार आ, देख लीजिएगा। तो सबसे पहले चेन रहेगी मोहित गोटी गोयट की, मोहित मोहित गोयट। और दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे आ, मोहम्मद रिजा की। ए मोहम्मद रिजा ये पहली चेन रहने वाली है। इसके बाद जो अगला यहाँ पर रहेगा सोलो प्लेयर रहेगा या सोलो रेडर बोल लीजिएगा, जो कि मेन रेडर होगा सामने वाली टीम की तरफ से, वो यहाँ पर रहने वाला है। तो इसमें आप देख लीजिए असलम मुस्तफ़ा यहाँ पर आपके लिए मिल जाएगा। अब असलम मुस्तफ़ा क्या करेगा दोस्तों, ये अटैक करते हैं ना, यदि ये अटैक करेंगे और पकड़ेंगे तो इनका साथ देगा, अलग से पकड़ने नहीं जाएगा, क्योंकि मेन रेडर है दोस्तों, मेन रेडर ज़्यादा रिस्क लेता नहीं है। उसके बाद दोस्तों जो अगला कॉम्बिनेशन रहने वाला है ना, वो लेफ्ट कवर और राइट कवर। यहाँ पर आप देखिएगा हमारा लेफ्ट कवर आ जाएगा, आ, सावंत आ, सावंत आ जाएंगे और हमारा राइट कवर आ जाएगा दोस्तों यहाँ पर <clears throat> नजर आ जाने या अविनेश बोल लीजिएगा, यहाँ पर अविनेश हमारे आ, ये राइट कवर आ जाएंगे। जो अगली चेन रहने वाली है वो पंकज मोहिते और दोस्तों गौरव कठारी की रहने वाली है। पंकज मोहिते हो गए हमारे ए और ए हो गए हमारे गौरव कठारी। अब मान लीजिएगा अब क्या होता है, SachinTanwar, मनदीप दहिया और संदीप कुमार यहाँ से रेड डालते हैं, ये रेड डाल रहे हैं दोस्तों। तो अब इनको सबसे पहले पड़ता है दोस्तों यहाँ पर मोहम्मद रिजा। मोहम्मद रिजा जो कि बहुत अच्छे प्लेयर हैं और दोस्तों बहुत अच्छा अभी खेल भी रहे हैं। उसके साथ पड़ते हैं मोहित गोटे, तो बिल्कुल डेफिनेटली दोस्तों इनको थोड़ा टफ रहने वाला है। अब हलचल चूंकि इसी कोने पर ज़्यादा रहेगी तो दोस्तों इनका डिफेंस रहेगा ना, वो अच्छे पॉइंट आपके लिए देने वाला है। उसके बाद दोस्तों जो आ, आ, संकेत सावंत हैं वो आपके लिए यहाँ पर आ जाएंगे। इनके साथ दोस्तों अविनेश के साथ इनके सामने पड़ने वाला है, इनके सामने पड़ने वाला है दोस्तों। यदि इनके सामने से इनका थोड़ा सा ध्यान भटका तब आपके लिए एक बार फिर ज़्यादा चांसेस मिल जाता है इनको अटैक करने का, मोहम्मद रजा को और दोस्तों मोहन गोटिया को। और जो लास्ट प्लेयर रहने वाला है ना पंकज मोहिते और दोस्तों कठारी का, ये भी रहने वाला है, तो ये भी आपके लिए यहाँ पर अटैक करने वाला है। जी हाँ दोस्तों, ये भी आपके लिए यहाँ पर अटैक करने वाला है, तो आपके लिए एक कुछ चांसेस इनको मिल जाएंगे। किसको, गौरव कठारी को ज़्यादा चांसेस मिलेंगे थोड़े से, और थोड़े ज़्यादा चांसेस मिलेंगे दोस्तों मोहिते को, और इनको चांसेस मिलेंगे चूंकि ये सामने रहने वाला है। यहाँ पर आप देखिएगा ये सामने रहने वाला है, तो इतना चांसेस शायद इनको ना मिले जितने की चांसेस इनको मिलने वाले हैं। तो एक दोस्तों इस कोने पर हलचल रहने वाली है। अब जो अगले कोने पर हलचल रहेगी ना उसको आप देखिएगा। अब इस पर आप देखोगे सुधाकर एम लगभग आपके लिए थर्टी परसेंट के समथिंग रेट डालेंगे। अब इनका डिफेंस क्या रहेगा, सहल आ, सबसे पहले आप देखोगे पंकज मोहिते, यहाँ पर पंकज मोहिते के साथ रहने वाले गौरव कठारी, आ, एक गौरव कठारी होगा। जी हाँ दोस्तों, गौरव कठारी होगा। ये आ, दोनों की एक चेन रहने वाली है। यहाँ पर सोलो प्लेयर रहेगा तो हमारे मेन रेडर असलम मुस्तफ़ा रहने वाले हैं, असलम मुस्तफ़ा। और उसके बाद आप देखोगे अगला जो रहेगा ना लेफ्ट कॉर्नर और राइट कॉर्नर, या राइट कॉर्नर पर हमारे अविनेश रहेंगे और इनके साथ रहेंगे दोस्तों यहाँ पर आ, सावंत, ये हो गए। और जो लास्ट प्लेयर रहेगा ना दोस्तों वो रिजा का और रहेगा मोहित गोयटे का। यहाँ पर मोहित गोयटे हो गए और ये हो गए हमारे रिजा। तो अब यहाँ पर देखिएगा लगभग ए सुधाकर एम यहाँ से पचास परसेंट रेड सॉरी पच्चीस से तीस परसेंट या पैंतीस परसेंट रेड आप मान लीजिएगा। तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा चांसेस किन के बनते हैं, मोहम्मद रिजा के। मोहम्मद रिजा जो कि दोस्तों इनको आ, थोड़े ब्लाइंड स्पॉट में आएंगे आ, तो यहाँ पर अटैक कर सकते हैं। फिर उसके बाद दोस्तों जो अगली चेन है ना आ, हमारे दोनों कॉर्नर, दोनों कॉर्नर हमारे सामने रहने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सामने रहेंगे दोनों कॉर्नर। तो यहाँ पर शायद इनको काम कम चांस मिले, लेकिन याद रखिएगा दोनों कॉर्नर के जो प्लेयर रहते हैं ना बहुत स्ट्रॉन्ग प्लेयर रहते हैं, तो इस वजह से दोस्तों इनके पास भी चांसेस है। और यहाँ पर आप देखोगे कठारिया के बहुत अच्छा चांस है, कठारिया आपके लिए यहाँ पर अटैक कर सकता है पंकज मोहिते के साथ। तो एक कुछ दोस्तों सिनेरियो है, इसको आपने मेरी उम्मीद है कि समझ लिया होगा। अब हम बात करेंगे आ, दोस्तों पटना पायरेट्स के बारे में। पटना पायरेट्स के बारे में बात करें उससे पहले दोस्तों दोनों ही टीमों के आप इनकी टीम के आप थोड़े से रेडर देख लीजिए। लगभग 60 परसेंट रेड यहाँ पर होंगी, इसमें मोहित गोयत और दोस्तों पंकज मोहिते ज़्यादा रेड करने वाले हैं। इस कॉर्नर से लगभग 60 परसेंट इस कॉर्नर से होंगी, सिक्सटी सेवेंटी परसेंट, और दोस्तों इस कॉर्नर से होंगी लगभग फोर्टी, थर्टी से फोर्टी परसेंट। क्योंकि कभी क्या क्या होता है कि आकाश शिंदे रहते हैं ना, ये सब्स्टिट्यूट के रूप में खेलने के लिए आते हैं या बाहर चले जाते हैं, इस वजह से फिर अकेले असलम इमामदार आ, अकेले रेड करने के लिए यहाँ पर रह जाते हैं, तो वो लगभग बीस से पच्चीस परसेंट या तीस परसेंट के आसपास रेड डालते हैं। तो इसलिए आपके लिए ये सिनेरियो भी समझने वाली है। अब दोस्तों ये रेडर हो गए किसके, आ, जो पुनेरी पलटन के आ, असलम, असलम के बाद दोस्तों यहाँ पर आकाश शिंदे, यहाँ पर मोहित गोयटे और पंकज मोटे आपके लिए ये आ, उनके रेडर हो गए सामने वाले टीम के पुनेरी पलटन के। अब डिफेंस होगा किसका, तब उनके रेडर होंगे, डिफेंस होगा आ, पुणे सॉरी पटना का, पटना का डिफेंस होगा। तो अब आप इसको थोड़ा सा समझ लीजिएगा, जी हाँ दोस्तों थोड़ा समझ लीजिएगा तो आपके लिए सब कुछ समझ में आ जाएगा। मान लीजिए यहाँ पर फर्स्ट चेन रहने वाली है संदीप की और संदीप के साथ रहेंगे अंकित, ये दोनों रहेंगे। आप दोस्तों इनके साथ एक सोलो प्लेयर रहेगा, सोलो प्लेयर बोल लीजिएगा आप, मेन रेडर बोल लीजिएगा, क्योंकि सचिन है इनकी टीम के और हमारे एक सचिन हो गए। अब सचिन के बाद दोस्तों अगली लेफ्ट कॉर्नर और राइट कॉर्नर की जिम्मेवारी हो जाती है, तो लेफ्ट कॉर्नर में मनीष है और राइट कॉर्नर में है दोस्तों हमारे नीरज कुमार। तो ये हमारे नीरज कुमार की चेन हो गई। और जो अगली चेन है ना वो रहने वाली सुधाकर एम, जो कि रेडर भी हैं दोस्तों, आपने देखा होगा एक साइड से राइट रेड भी, रेडिंग भी करेंगे सुधाकर एम, सुधाकर एम हो गए और सुधाकर एम के साथ दोस्तों हो गए कृष्णन, ये सुधाकर एम और इनके साथ हो गए हमारे एक कृष्णन। ये कुछ आपके लिए सिनेरियो रहने वाला है। अब आप देखिएगा इस साइड से रेड करने वाले हैं मोहित गोयटे और पंकज मोहिते, लगभग 60 परसेंट रेड यहाँ पर करने वाले हैं। आ, वैसे तो यदि दोस्तों ये पूरा मैच खेलते हैं ना आकाश शिंदे तो 50-50 परसेंट का मामला हो जाएगा, लेकिन अभी मैं 60 परसेंट का रेड यहाँ पर बोल रहा हूँ, लगभग 60 परसेंट रेड ये करने वाले हैं। तो अब यहाँ पर आपके लिए इनका स्ट्रांग होना जरूरी है। अंकित और संदीप, दोस्तों अंकित के लिए थोड़ा ब्लाइंड पोर्शन मिलेगा, जबकि संदीप थोड़े से सामने आएंगे, लेकिन दोस्तों ये पूरा पकड़ने के लिए जाएगा सामने वाले प्लेयर को, इनको पकड़ेगा, टैकल करेगा, तो चांसेस हैं इनके पॉइंट देने के। अब आते हैं दोस्तों इनके तो सामने आते हैं, लेफ्ट कवर और राइट कवर के सामने आएगा। और दोस्तों रेडर का मैंने मेन रेडर का बता ही दिया है, जो सोलो प्लेयर रहेगा वो अटैक नहीं करेगा पकड़ने के लिए, खासकर टैकल करने के लिए वो कोशिश बहुत कम करेगा। तो आपके लिए यहाँ पर शायद इतनी कोशिश ना करें, लेकिन इनका साथ जरूर देंगे। तभी दोस्तों किसी प्लेयर को टैकल करते हैं ना तो झट से उनके साथ देने के लिए आ जाते हैं। तो ये हमारा दोस्तों इनके साथ में सा, सामने पड़ने वाला है। और दोस्तों यहाँ पर यदि ये रेडर थोड़ी गलती कर गए, मोहित गोडे या पंक, पंकज मोहित थोड़ी गलती कर गए ना, तो मनीष और दोस्तों नीरज कुमार इनको बिल्कुल पकड़ लेंगे और धर लेंगे इनको। और जो अगला दोस्तों रहने वाला है ना वो रहेगा हमारा सुधाकर एम और कृष्णन का। सुधाकर एम और कृष्णन आप देख लीजिएगा यहाँ पर थोड़े से दोस्तों ये आ, रहने वाले हैं ब्लाइंड स्पॉट में। ब्लाइंड स्पॉट में रहेंगे तो थोड़ा और चांसेस इनका बढ़ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ब्लाइंड स्पॉट में रहेंगे तो थोड़ा और चांसेस बढ़ जाएगा अटैक करने का। तो ये दोस्तों कुछ इनकी तरफ से हो गई। यहाँ पर ये यहाँ पर मान लीजिएगा ये करते हैं रेड, और यहाँ पर आपके लिए ए आकाश अटैक करेंगे, यहाँ से दोस्तों ये कृष्णन अटैक करेंगे और इनके सामने यदि थोड़ी गलती की तो ये भी पकड़े जाएंगे। ये कुछ आ, इस साइड का सिनेरियो हो गया। अब दोस्तों इस साइड के सिनेरियो के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। तो इस साइड का आप सिनेरियो देखोगे ना तो सबसे पहले आपके लिए यहाँ पर असलम इमामदार और इमाम इम, ईमानदार या कुछ ही मान लीजिएगा। उसके बाद आकाश शिंदे। आकाश शिंदे का मैं आपके लिए बता ही चुका हूं कि पॉइंट इनका क्या रहने वाला है। और दोस्तों याद रखिएगा Telegram जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, यदि आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया हो ना तो ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि आफ्टर स्टार्टिंग सेवन वहीं पर आपके लिए अपडेट और फाइनल टीम मिलने वाली है। तो लिंक आपके लिए डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां जाकर ज्वाइन कर सकते हो। अब यहाँ पर लगभग फोर्टी परसेंट, जी हाँ दोस्तों फोर्टी परसेंट यदि आकाश शिंदे को बाहर नहीं किया गया तो फिफ्टी परसेंट आपके लिए रेडिंग यहाँ पर देखने को मिलेगी और फिर फिफ्टी फिफ्टी हो जाएगी। तो पहली चैन रहने वाली है सुधाकर एम, जो कि रेडर भी हैं, और उसके साथ रहने वाले हैं कृष्णन। पहली चैन हो गई दोस्तों। जो अगला यहाँ पर रहेगा हमारा सोलो प्लेयर रहेगा, सोलो प्लेयर में हमारा सचिन रहेगा और फिर उनके साथ दोस्तों जो अगली रहेगी राइट कवर और लेफ्ट कवर उनके नीचे रहेगी। तो इसमें नीरज कुमार हो गए और फिर हमारे हो गए दोस्तों मनीष। अब दोस्तों मनीष और नीरज को हमेशा सामने ही रहना है, चाहे राइट साइड से लेफ्ट रेड हो या फिर लेफ्ट साइड से। यहाँ पर संदीप कुमार और अंकित, यहाँ पर आपके लिए होगा संदीप कुमार और ये हो गए हमारे अंकित। अब दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल सामने ही रहने वाले हैं, ये तो सामने रहेंगे, यहाँ से रेड करेंगे तो ये बिल्कुल सामने आएंगे, इनको थोड़ा सा ब्लाइंड स्पॉट मिलेगा और यहाँ पर इनको थोड़ा सा ब्लाइंड स्पॉट मिलेगा अंकित को और दोस्तों कृष्णन को, आ, आ, कृष्णन को, इन दोनों को ब्लाइंड स्पॉट मिलने वाला है। इनके साथ में दोस्तों ये भी सुधाकर एम और यहाँ से आप संदीप कुमार, ये भी अटैक करते हुए नजर आ जाएंगे। और यहाँ पर दोस्तों ये बिल्कुल सामने रहेंगे और गलत रेडर की गलती करने का इंतजार करेंगे और जैसे ही रेडर कोई भी गलती करता है छोटी सी भी, ये धर दबोचेंगे, राइट कॉर्नर और लेफ्ट कॉर्नर धर दबोचेंगे। और इसका मैंने आपके लिए रोल बता ही दिया है, सिर्फ इनका साथ देना है और मेन रेडर है। तो दोस्तों ये इस साइड का अटैक रहने वाला है। अब आपके लिए मैंने एक फाइनल कॉम्बिनेशन रेडी कर रखा है, लेकिन याद रखिएगा ये अभी मैं आपके लिए आइडिया दे रहा हूं, लेकिन जो भी फाइनल कॉम्बिनेशन आएगा ना वो मैं Telegram पर अपडेट करूंगा, तो आप Telegram जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो फाइनल कॉम्बिनेशन में आपने देख लीजिएगा, यहाँ पर नरेंद्र को मैंने ट्राई किया, के धोले और आ, कराती हैं दोस्तों। उसके बाद आप देखोगे चाहिए हैं, यहाँ पर आप देखोगे ईमानदार हैं, गोयट हैं और दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे तमर है। मैंने इनको ट्राई कर रखा है। मैं जो भी चेंजेस करूंगा, कोई भी चेंजेस करूंगा तो उसके बारे में आपके लिए अपडेट Telegram पर करूंगा। अभी एक आइडिया मात्र है जी दोस्तों, एक आइडिया मात्र है, लेकिन जो फाइनल टीम आएगी ना वो आपके लिए मैं Telegram पर अपडेट कर दूंगा, तो आप Telegram जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां जाके आप ज्वाइन कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।